पूरब के प्यार में बेहत पागल बन चुकी है पूरब और दीशा की श्रादी हो वो इसे किसी भी हाल में रोकना चाहती है इसलिए वो अब दीशा से one-to-one बात कर उन्हें चैलेंज करने वाली है वो दीशा को नीचा दिखाने की कुशिश करती है उन्हें ये कहकर कि वो एक middle class लड़की है और उनका किसी भी तरह से आलिया से कोई comparison नहीं है आलिया पूरब के लिए right choice है वो दीशा को लगादार insult करती है लेकिन उसी बीश वहाँ पूरब आ जाते हैं और अपनी प्रेमेगा यानी दीशा का support करती है भले ही पूरब आलिया के गंदे इरादों से अंजान हो लेकिन वो उसे ये साफ-साफ कह देते ह है कि वो दीशा से ही शादी करेंगे आलिया ये सब खुद पूरब के मुझ से सुनकर बेहत शौक हो जाती है और ये समझ कर कि पूरब दीशा से शादी करने में खुश है उसे और भी ज्यादा आग लग जाती है देखना इंट्रिस्टिंग होगा कि इस बार आलिया दीशा और पूरब को अलग करने के लिए क्या करती है आपको क्या लगता है कमेंट कीजिए और इस कहानी में और क्या होता है ये जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चानल टेवी प्राइम प्राइम हिंदी